I hope you are all fine. क्या आप नेकलाइन पे लेसेस लगा लगा के बोर हो चुके हैं? आपको डिफरेंट वेरिएशन चाहिए तो आप बिल्कुल सही जगह पे आई हैं। चलें जी, आज आपको आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी यूनिक सी, डिफरेंट सी, एलिगेंट सी नेकलाइन जो आप अपने ड्रेसेस पे बना सकते हैं। समटाइम प्रिंटेड ड्रेस पे हमें समझ नहीं आती डिज़ाइनिंग किस तरह से करें, तो ये डिफरेंट है, बहुत प्यारी और डिसेंट सी भी लगती है। इसको बनाना किस तरह से स्टार्ट करते हैं। शर्ट की कटिंग कर ली है, नेकलाइन की डिज़ाइनिंग के लिए जीरो की फ्यूजिंग पेपर मैंने पेस्ट कर ली है। सबसे पहले एक मैंने ले ली है स्ट्रैप पौने दो इंच की, इसके ऊपर मैं ज़ीरो की फ्यूजिंग पर पेस्ट करके पौने इंच के गैप से मैंने मार्किंग कर ली है और इसके ऊपर हम करेंगे एम्ब्रॉयडरी जो भी आपने करनी हो। अगर आपके पास इस तरह की कोई भी जिगजैग मशीन हो तो आप बेशुमार वेरिएशंस कर सकते हैं नेक लाइन के ऊपर। चलें, यहाँ पे मैंने डिज़ाइनिंग कर ली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी ना हो तो मैंने ज़ीरो की जो दानेदार सी फ्यूजिंग पेपर होते हैं वो अटैच की है। इसको हम आयरन कर लेंगे। आयरन करने के बाद इसके एजिस को यहाँ से हमने फोल्ड कर लेना है। ये मेक श्योर कीजिएगा जब भी आप इसको स्टिच करने लगे तो आपने स्ट्रैप को पहले हाफ करना है, फिर एम्ब्रॉयडरी करना है। नेक लाइन फाइव पे रखना है तो हम कट करेंगे फोर पॉइंट फाइव पे और लेंथ आएगी हमारी इसके बाद सिक्सटीन इंचज़ की। हमने इसको मार्किंग कर ली। इसके बाद सेवन इंच हमने रखना है नेक लाइन तो ओपन। तो हमने इस तरह के नेक लाइन आपको देखे होंगे, आपको आते ही होंगे। थोड़ा सा इसको मैं वी शेप में दूंगी ताकि स्लिट जो होगी वो ओपन होगी। हल्की सी वी शेप में मैंने इसको देना चाह रही हूँ। तो इस तरह से सेंटर में कट करने के बाद हल्का सा वी में कर्व देने के बाद सेंटर से हमने इस तरह से कट करना है और एज को हमने हल्का सा तिरछा कट करना है ताकि जब हम स्ट्रैप लगाएं तो हमें मसला ना हो, चुनट्स नहीं आए। यहाँ पे अक्सर बिगनर से मसला होता है ना, झोल आता है, तो क्यों आता है? आपने जो कॉर्नर्स कट किया हो तो इसको सबसे पहले आपने ग्लू स्टिक से फोल्ड कर देना है इस तरह से। अब आपको कोई मसला नहीं होगा इसको डिज़ाइनिंग करने में। ये आयरन कर लिया था, ये स्टेप हमारी इस तरफ आएगी और दूसरी हमारी इस तरफ। मेक श्योर कीजिएगा कि इनकी एम्ब्रॉयडरी एक साइड पे ही आए। अब हमने जितनी अपनी पाइपिंग बना के दिखानी है उतनी सिलाई। अगर आप बिगनर से मसला होता है तो आपने मार्किंग कर लेनी है। जस्ट मुझे फोर पॉइंट की चाहिए थी तो फोर पॉइंट की एम्ब्रॉयडरी है उतनी ही रखते हुए एज के ऊपर रखते हुए मैंने सिलाई लगा देनी है। दूसरे जो हम बनाते होते हैं ना, उल्टा करके ओवरलैप करते हैं, ये कुछ भी नहीं है, इतना आसान है, इसमें ज़रा बराबर भी कोई मसला नहीं होगा। इस तरह की ये सिलाई आती जाएगी। जस्ट जितनी हमने एम्ब्रॉयडरी दिखानी है उतना ही हमने शर्ट का कपड़ा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना वरना झोल आएगा। ये देखिए यहाँ पे होता है ना आपको मसला, अब मसला नहीं होगा। ये देखिए यहाँ पे हमारा आ रहा है, बिगनर्स परेशान होते हैं कहाँ तक, अब कोई मसला नहीं है। शर्ट को साइड पे रखना है और स्ट्रेट सिलाई आपने लगाते आना है। ये देखें, ये आपको मैं कुछ हिंट्स दे दूँ, ये इस तरह से हमारी जो कि स्ट्रैप है वो रेडी होगी। दूसरी साइड से भी हमने एज it लगा देना है, ये हमने नीचे से स्टार्ट करना है, ठीक है जी।
आपने यहाँ पे ज़ीरो की फ्यूजिंग पेपर लाजमी लगा देनी है, जहाँ पे एंड पे अपने स्लिट पे कट रखना है। इससे क्या होगा, कपड़े के धागे नहीं निकलेंगे। इससे आप जब स्टिच करेंगे तो फिनिशिंग स्मूथ आएगी, कपड़ा कम ज़्यादा भी नहीं होगा। चलें ये भी रेडी हो गया। अब हमने पहले आयरन कर लेना है। आयरन करने के बाद जो हमारी शेप नेकलाइन की आ रही है ना, उसी शेप में हमने आयरन करना है। इसके बाद जो हमने एम्ब्रॉयडरी की थी दिखानी है ना, जैसे पाइपिंग को दिखाते हैं उस तरह से हमने रख के इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड हो गया। अब एक ही सिलाई में फिनिशिंग देनी है। वो कैसे, ग्लू स्टिक तो कमाल की, अगर ये है तो आपकी स्टिचिंग में ट्रस्ट में फिफ्टी परसेंट आसानी हो जाती है। ग्लू स्टिक लगाई, आयरन से क्रीज बनी हुई थी ना, तो बस ग्लू स्टिक से हमने उसको अच्छे से कर देना है फिक्स, आर्जी तौर पे फिक्स हो जाएगी। और दूसरी साइड को भी सेम ऐसे कर लेंगे। अब जिनसे झोल आते हैं ना बिगनर से, देखें अगर आपका स्ट्रैप बड़ी है तो कट थोड़ा सा ज़्यादा कर लेंगे विड्थ में, अदरवाइज ओके है। ये देखें ये ओके हो गया। अब हमने क्या करना है, स्ट्रेट करना है। यहाँ पे जो हमारा लास्ट पॉइंट है उसको अपने स्ट्रेट करना है। ऊपर से शर्ट को स्ट्रेट करते हुए मेक श्योर करना है कि कहीं से बल तो नहीं आ रहे। ओके हो गया। पिन पिन अप कर देंगे ताकि हमारे जो स्ट्रैप है नेक लाइन के वो आगे पीछे ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। पिन अप कर देने के बाद इसको हम उल्टा करेंगे, इस तरह से ये हो गया। उल्टा करने के बाद एक और फैब्रिक मैंने लेना है, उसके ऊपर जीरो की फ्यूजिंग पेपर पेस्ट कर लेनी है। और सबसे पहले हमने नेक लाइन की लेंथ ले लेनी है सेवन इंच की। यहाँ पे मैंने गम लगा दी। गम लगाने के बाद यहाँ पे थ्री इंच विड्थ का मैंने फैब्रिक लिया है डबल, ठीक है जी, क्योंकि मैं वाइट वाले यूज़ नहीं, थोड़ी हार्ड होती है नेक लाइन हार्ड, इससे इतना सॉफ्ट नेक लाइन बनता है बहुत ज़्यादा। जब आपने दूसरा कपड़ा ऊपर लगाएंगे तो मेक श्योर स्ट्रैप में गैप नहीं आना चाहिए। अगेन ग्लू स्टिक लगा के इसको को भी हमने पेस्ट कर देना है। हो गया ना काम आसान। अब हमें बार बार सिलाई नहीं लगानी पड़ेगी। कोई बल आ रहा है नहीं आ रहा है ना, बस अब इस स्टेप के बिल्कुल साथ साथ हमने सिलाई लगानी है। आप चाहें तो सेम ब्लैक कलर की भी कर सकते हैं, बट मैं कुछ चेंज चाहती थी तो मैंने सेम एम्ब्रॉयडरी का ही यूज़ किया है। यहाँ पे ट्रिपल स्टिचेस आएंगी हमारी स्ट्रेट के साथ, जो बहुत एलिगेंट लगती हैं। तो अब हमने बिल्कुल स्ट्रैप के साथ साथ हमने स्टिचेस कर देनी है। अब आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने नीडल कहाँ पे जा रही है, नीटनेस देनी है और ये इस तरह से स्टिच होंगे। अक्सर हम रेडीमेड कुर्तियाँ लेने जाए उनके नेक लाइन कितने होते हैं, सिंपल से हल्की सी एम्ब्रॉयडरी होती है, जस्ट नेक लाइन के अराउंड स्ट्रेट स्टिचेस किए होते हैं, वो इतनी खूबसूरत एलिगेंट लग रही होती हैं। तो गर्मियों में इतनी हैवी पहनी भी नहीं जाती, तो इस तरह के डिज़ाइन बहुत प्यारे लगते हैं। आप फुट के जो है वो गाइडेंस से हमने बिल्कुल साथ साथ लेते हुए सिलाई लगानी, क्योंकि यहाँ पे एक हाथ मैंने मोबाइल पकड़ा हुआ था और एक हाथ से स्टिचिंग गई थी, थोड़ा सा इधर उधर हो गया, बट जब आप करेंगे तो आराम से फोकस के साथ करेंगे तो बिल्कुल स्ट्रेट आएगा। अगर बिगनर से लाइन स्ट्रेट नहीं आई तो पहले आप ड्रा कर लीजिएगा चाक से, और फिर आपने स्टिचेस कर देनी है। बहुत आसान है। अब देखें, है ना नेकलाइन बनाना आसान? इस तरह का नेकलाइन बनाना कोई मुश्किल नहीं है, beginners भी बहुत आराम से बना सकते हैं। अब ये हमारा हो गया है रेडी। ये देखिए कितना खूबसूरत लगा है। नेकलाइन की विड्थ यहाँ पे 3.5, लेंथ 5 इंच की हो गया। इसको हम पेस्ट कर लेंगे। पहले भी वीडियोस डाली हैं तो अक्सर कहते हैं कि नेकलाइन को लगाने की भी प्रॉपर वीडियो दिखा दिया करें प्लीज़, तो मैंने कहा चलें आपको वो भी दिखा देती हूँ। इसको लगाने के लिए टिप ये है कि सबसे पहले आपने अच्छे से पिन अप करना है, क्योंकि अगर दो तीन एक दो पॉइंट का भी फ़र्क आ गया तो राउंड नेक लाइन की शेप चली जाती है। सिलाई कर लिया, दरमियान से नेक लाइन को इस तरह से कट करेंगे, नोचेस लाजमी लगाने हैं ताकि बल नहीं आए। और फिर हमने सारा फैब्रिक जो हमने कट किया था ना, अंदर से एक साइड से करते हुए जो हमने नेकलाइन लगाया था उसके एच के ऊपर सिलाई लगानी है। इसका बेनिफिट ये होगा कि अक्सर हम देखते हैं ना कि नेकलाइन का नीचे वाली कपड़ा ऊपर की तरफ दिख रहा होता है, इस तरह से दिखता नहीं है। अब हमने इसको फोल्ड करना है। सबसे पहले जो बड़ा हुआ था ना, आपको जो कम लग रहा था, अब देखिएगा आराम से कवर हो जाएगा। इस तरह से फोल्ड करना है और इसके बाद हमने हैमिंग कर लेनी है। हैमिंग करने के बाद बाकी सच शर्ट रेडी करने के बाद आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए एजेस देख लें, कोई बल नहीं है, बिल्कुल नीट कमाल का। जहाँ पे कैमरा इधर देख रही थी तो वहाँ पर वेव्स हैं। इसके बाद वुडन पर्स थे मेरे पास, खूबसूरत से हमने इसके ऊपर इसको स्टिचेस कर देने हैं। स्टिचेस करने के बाद दिख रहा है कुछ इस तरह से। ये देख लें, साथ में कंट्रास्ट का थ्रेड ले लिया है, कंट्रास्ट के पर्स ले लिए हैं। सिंपल सा टू पीस नॉर्मल शॉप का ड्रेस भी कितना खूबसूरत हो जाता है। अच्छा लग रहा है ना? यहाँ पे आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और आपने मुझे कमेंट्स करके बताना है कि कहाँ कहाँ से आप मेरी वीडियोज़ देख रहे हैं और आप मज़ीद और क्या देखना चाहते हैं। वेयर किया हुआ देखिएगा कुछ इस तरह से। तो मिलूंगी नेक्स्ट, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।